गुरु पूर्णिमा का पर्व आज पूरे श्रद्धा भाव के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर गुरुओं के सम्मान में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। मंदिरों में भी बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए पहुँच रहे हैं। भिलाई के सेक्टर छह स्थित साईं बाबा मंदिर में भी इस अवसर पर श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। मंदिर में हवन, पूजन, आरती व अभिषेक सहित अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। मंदिर के पुजारी पंडित मुकेश कुमार दुबे ने गुरु पूर्णिमा के महत्व को बताते हुए कहा कि आज का दिन शिष्यों के द्वारा गुरुओं से दीक्षा लेने का सबसे पावन दिन होता है।
जी का जयंती भी है और उनके नाम से गुरु नानक जयंती भी है, उसी के रूप से मनाया भी जाता है। गुरुओं के लिए तो बहुत बड़ा दिन कहा जाता है। हमारे मंदिर में सुबह कथा के प्रोग्राम में कथा होती है। दूसरी पश्चात हमारे यहाँ रुद्राभिषेक भी मनाया जाता है मंदिर में।
वहीं भिलाई के रुआबांधा स्थित कबीर आश्रम में भी गुरु वंदना के बाद नशा मुक्ति रैली भी निकाली गई। कल्याणी नशा मुक्ति केंद्र के सहयोग से निकाली गई इस जन जागरूकता रैली में बड़ी संख्या में समाज के लोग शामिल हुए। यह रैली विभिन्न मार्गों से होते हुए पुनः कबीर आश्रम में संपन्न हुई। आश्रम के सचिव गुलाबदास ने बताया कि नशापान देश के विकास में बाधक है, इसके प्रति जागरूकता को लेकर यह रैली निकाली गई।
हमारा अभियान नशा मुक्ति का। नशा मुक्ति से आज पूरा विश्व युवा वर्ग परेशान है। आज जो भी घटनाएँ हो रही है, अधिकांशतः नशा के कारण है और नशा नाश की जड़ है। तो हमारे समाज तो नशा मुक्त परिवार समाज है, लेकिन अन्य जो नशाधारी व्यक्ति हैं, उनके सानिध्य में हमारा समाज भी गलत मार्ग की ओर भटक रहे हैं। तो हमारा मुख्य उद्देश्य समाज के लोगों को सही दिशा देना, समाज के विकास में भागीदारी करना, क्योंकि नशा में जो पीड़ित हैं, वो समाज के विकास में भागीदारी नहीं दे पाते हैं।
इस दौरान आश्रम में वृक्ष भी रोपे गए। कार्यक्रम में रिसाली नगर निगम की महापौर शशि सिन्हा विशेष तौर से उपस्थित रहीं।